नमस्कार मैं हूँ आपकी प्यारी लाली और स्वागत करते हूं आप सभी का अपने इस यूटीब के चैनल लाली की थाली में आज की रेसिपी है वो है हरी प्याज और आलो की सबजी आलो मैं यहां पर डालना फूरी तरह अप्षिणल है इसो अब अगे पीछे पारिक छील लिया है और मसाली के लिए मैंने लिया है टमाटर लेस्ट्ट और हरी मिर्च इसका हम अच्छा न पडे लें गे और जो हमने हर के सज़ाटर प्याजन पाइद धिए आप रखेगा इस बात के आपको आलू और प्याज खास करके पहले से ही दोके रखनी है वर्ना आप धोने की बाद अगर काटेंगे वह सब्जी काफी चिपचिपी वह जाती है तह इस बात का जरूर indoor हो तैंके त्यार हो जाते हैं दूसरी तरफ हम कडाही में डाल देते हैं तेल तेल हमारा जैसे ही गरम हो जाए हम इसमें डाल देंगे जीरा जीरा अच्छे से भूं जाएगा चटक जाएगा इसके बाद हम डाल देंगे हमारा पेस्ट पेस्ट को भी अच्छे से तेल में हमें भूचना है जब तक कि इसका मोईस्चर कम न हो जाए और एक अच्छा सा कलर आ जाए हमारे मसाले यह देखिए तेल उपर उपर आ गया है मसाले के इसमें डाल देंगे दनियागा पाउडर और हल्दी यहां पे आप गरम मसाला भी डा कटे हुए डाल देंगे अच्छे से सबको मिलाएंगे स्वादन उसार नमक और थोड़ी देर तक इसको बीना पानी के ही पकाएंगे और उसके बाद पानी डाल तक आलू मुलायम होने तक इसको पकाएंगे रस आप कम जादा अपने हिसाब से कर सकते हैं तो चलिए लेते हैं मज़ा अपने आलू और हरी प्याज की सबजी का गर्म गरम रोटी और ट्रावल के साथ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करिए शेर करिए और मेरे इस यूट्यूब के चैनल लाली की थाली को सब्सक्राइब करें